नमस्कार तो जी आ गई है नई वीडियो और इस नई वीडियो में हम जानेंगे कि जब भी हम नया parrot, बेबी parrot घर में लेकर आते हैं या कोई भी parrot हम घर में लेकर आते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, हमारे पहले स्टेप क्या होने चाहिए जिससे कि उसका पालन पोषण अच्छी तरह से हो सके, उसकी ट्रेनिंग अच्छी तरह से हो सके। तो चलिए वीडियो को पूरा देखिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बिना सब्सक्राइब किए आप चले जाते हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये हम्बल रिक्वेस्ट है मेरी और SHIVA की, क्योंकि बहुत सोच सोच के हम लोग टॉपिक लेकर आते हैं। और लाइक का बटन हिट कीजिएगा और अच्छा लग जाए आपको तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, जब भी हम parrot लेकर आते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहला क्वेश्चन होता है कि क्या parrot के पंखों को ट्रिम करना चाहिए? तो यहाँ पर मेरा जवाब होगा यस, हमें parrot के पंखों को ट्रिम करना चाहिए उनकी सिक्योरिटी सेफ्टी के लिए, क्योंकि अगर पूरे पंख रहेंगे तो वो ऊपर उड़ने की कोशिश करेंगे और ऊपर हमारे फ़ैन लगे होते हैं तो उससे वो टकरा सकता है, उसको परेशानी हो सकती है। तो ट्रिम करने का मतलब दोस्तों लिटरली पंख को काटना नहीं होता है। लोग सोचते हैं कि हम जालिम हैं, पंख काट रहे हैं, तो भाई ऐसा कुछ नहीं होता। ट्रिम उसी तरह से होता है जैसे हम अपने बाल कटवाते हैं हल्के हल्के, उसी तरह से पंखों, इनके भी पंखों का ट्रिम करना होता है, जिससे कि इनके पंखों में बहुत ज़्यादा एयर ना भरे और ये काफ़ी ऊँची उड़ान ना ले जाएँ। इसलिए हमें इनके पंखों को ट्रिम करना चाहिए इनके सेफ्टी के लिए। और अगर आप ये सोचते हैं कि हम इनको बाद में उड़ा देंगे तो फिर आप parrot लीजिए मत, क्योंकि parrot जो घर के पले हुए होते हैं उनको बिल्कुल उड़ाना नहीं चाहिए। इससे बड़ा पाप तो आप कुछ कर ही नहीं सकते। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि क्या parrot को केज से बाहर तुरंत निकाल देना चाहिए, निकालना चाहिए, नहीं निकालना चाहिए? तो देखिए, parrot को आपको दोनों तरह की आदत डालनी है। जैसे ही आप parrot लेकर आएंगे आप उसको बाहर आने दीजिए, वो बाहर आएगा, बाहर की चीज़ों को समझेगा, तभी वो आपके साथ घुल मिल पाएगा। तो parrot को केज के अंदर और केज के बाहर दोनों जगह रहने की आदत आपको डेवलप करनी है, क्योंकि अगर आपका parrot केज के अंदर रहेगा तो उसको ट्रेनिंग आप नहीं दे पाएंगे, उसको चीज़ें आप सिखा नहीं पाएंगे। और अगर parrot सिर्फ बाहर रहेगा तो वो बहुत सारे नुकसान आपके कर सकता है और फिर आगे आपको भी प्रॉब्लम हो सकती है। बहुत छोटी छोटी सी प्रॉब्लम होती है लेकिन वो उस समय पर बहुत बड़ी लगती हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको सबको इमरजेंसी में कहीं जाना पड़े, तो अगर आप घर में ही अपने parrot को केज के अंदर खाना पीना दे के जाएंगे तो पाँच छः घंटे वो आराम से अकेला रह सकता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। आ, और दूसरी बात, घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो parrot को नहीं पकड़ सकता है उड़ते हुए को, तो फिर भी आप केज उस टाइम पर सहारा होता है कि आप दो चार घंटे के लिए कहीं बाहर गए हैं तो कम से कम उसकी मॉनिटरिंग होती रहेगी और केज के अंदर वो सेफ भी रहेगा। तो तीसरी चीज़ होती है रात के टाइम सोना। रात के टाइम में जैसे चूहा, किसी किसी घर में चूहा होता है, किसी घर में बिल्ली होती है, तो केज के अंदर आपका parrot जो है वो सुरक्षित है, आप भी सुरक्षित और इत्मीनान की नींद लेंगे और आपका parrot भी बहुत ही शांति की नींद लेता है और सुबह बहुत ही अच्छी तरह से उठता है। तो केज की आदत आपको डालनी है, केज के बाहर की भी आदत डालनी है।
तीसरा क्वेश्चन ये आता है कि क्या हमें parrot को हैंडल करना चाहिए? बिल्कुल parrot को आप हैंडल करेंगे, लेकिन parrot को कभी भी आप पंखों के रास्ते यानी पीछे से आपको नहीं पकड़ना है। Parrot hates it, parrot नफ़रत करते हैं अगर आप उनको पीछे से पकड़ेंगे। आपको हमेशा parrot को आगे से हाथ दे के पकड़ना है और अगर आपको डर लगता है कि आपके हाथ को शुरुआत में वो काट सकते हैं तो आप आगे लकड़ी लगाइए और लकड़ी के ऊपर आपका parrot चढ़ जाएगा, तो आप ये भी कर सकते हैं। चौथी चीज़ आती है उनके खाने पीने की। तो अगर आप parrot इतना बड़ा लेकर आए हैं जो कि दो तीन महीने का है तो आप उसको हर चीज़ खाने में दे सकते हैं। नमक, तेल, चीनी, इनके अलावा फ्रूट, वेजिटेबल, ग्रेन्स, इनके सनफ्लावर सीड्स हैं, सेफ्लावर सीड्स हैं, ये सब आप अपने parrot को खिला सकते हैं। parrot की ट्रेनिंग कब स्टार्ट करनी चाहिए, ये भी क्वेश्चन आता है। तो जी parrot की ट्रेनिंग जो है डे वन से आप स्टार्ट कर दीजिए। जो भी आपको बुलवाना है, शुरुआत में वो आपको देख रहा है या नहीं देख रहा है, आप बोलते रहिए जो आपको बोलना है। शुरुआत में मुझे भी लगता था कि पता नहीं है मुझे सुन रहा है या नहीं सुन रहा है, पर मैंने जो जो वर्ड्स उस वक्त पर बोले हैं, SHIVA अब वो सारे वर्ड्स बोलता है और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और वर्ड्स को आप चेंज मत करिए, उन्हीं वर्ड्स को जो भी आपको 10 से 12 सेंटेंस वर्ड्स सिखाने हैं वो आप शुरू से शुरू कर दीजिए। वही सारे वर्ड्स जो हैं वो ध्यान से इसी वक्त पर सुनेगा, तो आप उनको आ, बोलना शुरू कीजिए, उसको सिखाना शुरू कीजिए। फिर जैसे जैसे वो आप उसको हैंड टेम कर लेंगे तब आप उसको और भी ट्रेनिंग दे सकते हैं, हेलो करने की ट्रेनिंग दे सकते हैं, उसको टर्न अराउंड करने की ट्रेनिंग दे सकते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें, उसको डांस करने की ट्रेनिंग दे सकते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आप ट्रेन कर सकते हैं, लेकिन शुरुआत आप टेमिंग से करेंगे और उसके टॉकिंग से करेंगे। इसके बाद क्वेश्चन ये आता है कि हमें parrot को कब नहलाना चाहिए। तो देखिए अभी तो parrot बच्चे हैं तो अभी तो आपको नहीं नहलाना चाहिए अगर अभी आप लेकर आए हैं। हाँ, आप जून जुलाई में उनको पहला शावर दे सकते हैं, लेकिन शावर देना ज़रूरी समझती हूँ मैं, क्योंकि कई बारी parrot जब आते हैं तो उनमें हल्की स्मेल भी आना शुरू हो जाती है, तो आप उनको शावर दे सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप दो महीने में एक बार शावर दे सकते हैं और कम से कम दस दिन में एक शावर दे सकते हैं। तो इस तरह से आप देख लीजिए, parrot खुद आपको इंडिकेट कर देगा कि उसको नहाना है या नहीं नहाना है, वो इंजॉय कर रहा है या नहीं कर रहा। SHIVA काफ़ी इंजॉय करता है, लेकिन जब वो अपने पंख खोलकर मेरे आगे पीछे घूमता है तभी मैं उसको नहलाती हूँ, अदरवाइज़ मैं उसको ज़बरदस्ती नहीं नहलाती। इसके अलावा बहुत सारे लोग बोलते हैं कि क्या हमें अपने पैरट्स को दवाइयाँ देनी चाहिए? बिल्कुल नहीं, पैरट्स को अननेसेसरी किसी भी तरह की कोई दवाई आपको देने की ज़रूरत नहीं है। नेचुरली parrot बहुत जल्दी सही हो जाता है। जैसे कि लूज़ मोशन हुआ तो आप थोड़ा उनका फीड रोक दीजिए, खाना रोक दीजिए, एक एक बारी का स्किप कीजिए, दो, दूसरी बारी का स्किप कर दीजिए, उसके बाद उसका लूज़ मोशन अपने आप ठीक हो जाएगा। अभी पीछे SHIVA का भी वॉमिट भी हुआ था और डायरिया, ऐसे डायरिया जैसी शिकायत लग रही थी कि इसको वॉमिट भी हो रहा था और इसको लूज़ मोशन भी हो रहा था। अगर थोड़ा बहुत हो रहा है तो प्लीज़ अवॉइड कीजिए, खाना आप स्किप कर दीजिए, ना खाने से parrot जो हैं वो ठीक हो जाते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सेसिवली अगर कोई चीज़ हो रही है तो प्लीज़ आप डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए, अपनी तरफ़ से दुकान से ख़रीद के दवाइयाँ ना दीजिए। तो दोस्तों ये थे कुछ क्वेश्चन जो बहुत सारे मेरे यूट्यूब फैमिली के मेंबर्स ने मुझसे पूछे थे। आ, इसके अलावा भी अगर कुछ क्वेश्चंस आपके रह गए हों तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए और मैं जल्दी इस पर वीडियो बना दूँगी और आपको जानकारी दे दूँगी।